तो आज बात करते हैं कि एक front end developer का साल कैसा दिखता है, कई बार में पता नहीं होता कि job में जाएंगे तो हमारी जिन्दगी कैसे होगी, पूरा का पूरा साल कैसा दिखेगा, एक बार हमने एक वीडियो बनाया था कि एक दिन कैसा दिखता है react developer को और लोगों बहुत अच्छा जाने कि company को बड़ी company जैसे Microsoft में था, तो बड़ी company के दर छोटे छोटी companies रहती थी, उन छोटे छोटी companies को जैसे Microsoft Teams है, Outlook है, तो उनको हम एक org बोलते थे, तो org जो होता है उसके लिए time होता है ये goal setting का, कौन क्या करेगा, market की क्या demand है, बड़ी companies जो है सालों की cycle में चलते है एक साल की cycle में चलती है और respond करती है, तो ये जो साल का cycle है, ये किसी company के लिए June से शुरू होता है, किसी company के लिए September से शुरू होता है, अलग-अलग time पर शुरू होता है, लेकिन इस video के लिए हम मान के चल रहे है कि हर company की cycle जानमे से शुरू हो रही है, तो जो पहला महिना हो वहाँ होती है goal setting, goal setting उसी को OKR कहते हैं किसी company में इसको objective की results कहते हैं, उसी को कहते है planning कि भहिया इस साल हम क्या करेंगे, किन projects पर काम करेंगे और वो goal पहले 15-20 दिन setting होते रहती है और उसके बाद वो front end engineer होते हैं, उनके पास आते हैं कि भहिया इस साल का goal ये है, ठीक है, आपको इन इन चीजों पर काम करना है, ये चीज़े बनानी है, ये deliverables हैं, ये timelines हैं, और इस साल के अंत तक, mostly इस साल के September, October तक, क्योंकि देखो, आप बड़ी companies देखो कि जैसे Apple है, या Google है, या Microsoft है, तो सब के developer conferences होते हैं, ठीक है, तो वो, जिस cycle शुरू होता है, उसके 8 या 9 महीने बाद, developer conference होता है, जहां वो अपने नए features अनाउंस करते हैं, ये developer conferences जो होते हैं, ये इन companies के एक तरह से heartbeat होते हैं, कि हर साल हमें यहां कुछ नया तो दिखाना ही है, तो उस हिसाब से planning की जाती है, कि कुछ भी नया बनाकर, test करके, उसको debug करके, उसको उतारने में, मार्केट में, 7-8 महीने लग जाएंगे, इतना लंबा cycle होता है, तो हम उसलि की manager कौन बन रहा है, tech lead कौन बन रहा है, बहुत साथ चीज़े होती है, product manager कौन साथ में काम करेगा, क्या urgency है, क्या importance है, ये project के उपर कौन देख रहा है, कौन सा VP इस project को देख रहा है, बहुत कुछ प्राचल जाता है, तो February में शुरू होता है काम, ठीक है, अब आपको software बनाना है, एक feature बनाना है, बड़ा feature बनाना है, ठीक है, तो आप सोचोगे, आप कैसे करेंगे इसको, तो उसको करने के लिए आपको काम करना पड़ता है, क्योंकि आप front end developer हो, तो आप ऐसा तो है, नेकी silo में बैट के काम करेंगे, या code लिखे चले गई, नहीं, आपको product managers के साथ काम करना है, आपको designers के साथ काम करना है, आपको tech lead के साथ काम करना है, आपको back end developers के साथ काम करना है, तो फरवरी में होती है भरभर के meetings, जिन meetings को हम collaboration भी बोलते हैं, कि अच्छा front end का design कैसा दिखेगा, ये first version है, ये prototype समझ में आ रहे हैं, अच्छा इसके लिए back end API क करना चाहेंगे, हम शायद ये use करना चाहेंगे, तो आप एक अपना tech stack finalize करते हो, आप product team के साथ brainstorming करते हो, prototyping करते हो, wire framing करते हो, ताकि आपको समझ में आए कि अच्छा बनाना क्या है, ऐसा नहीं है, आप उसके लिए planning करते हो, अब आया मार्च का महिना, मार्च के महिने म कि यार मुझे ये चीज़ बनानी है, मैं इसको ऐसे बनाना चाहरा हो, तो अगर मेरे पास पूरा का पूरा idea है, कि यार ये चीज़ को इस तरह से बनाना है, तो हम लिखेंगे क्या engineering design dog, हम कहेंगे कि इसको हम इस तरह से engineering wise design करेंगे, कई बार case ऐसा भी होता है, कि हम नहीं पता कि ये कैसे बनेगा, हम सोचते हैं कि ये graphquare से अच्छा बनेगा, ये sweat से अच्छा बनेगा, हम नई technology try करना चाहते हैं, वो हम सीज़े सीज़े production में नहीं उतारते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम बनाते हैं एक POC, POC का मतलब होता है proof of concept, यानि कि हम आई दिवांग में ए लिखा नहीं है, अभी भी production code लिखना शुरू नहीं हुआ है, तो January, February, March बीच गये, तो कई बार आप बोलोगे कि ये क्या बात कर रहे हो, ऐसा होता है, बट सच में ऐसा होता है, ऐसा नहीं होता है कि जो आपने किया February में वो काम नहीं था, वो भी काम था, उसमें आपने ब production level code तो नहीं लिखा है, अब आता है April, और April में होता है जम जमा के धम धमा कर काम, ठीक है, अब आपने जितना सोचना था, जितनी planning करनी थी, जितनी reviews करने से, जितना collaboration करना था, आपने कर लिया है, अब आप आ रहे हो कि मशीन पर बैठेंगे, सुबह से शाम code लिखेंगे, और धे सारा code लिखते हैं, इस टाइम पर आपके sprints बहुत strict हो जाते हैं, April और में के थोड़ा first second week तक, क्योंकि 6-8 week का बहुत बढ़िया sprint चलता है, जहां आपको खूब सारा code लिखना होता है, क्योंकि यार आपने जितना सोचना था, जितनी design सोचनी थी, जितनी engineering सोचनी इसके लिए ready करूँगा, फिर आता है में, में जो है उसमें बड़े मज़दार चीज़ होती, क्योंकि आपने बहुत सारा code लिखा है, तो बहुत सारी गलतिया भी हो रही है, अभी आपने shape भी नहीं किया है, आप फरूग करते हैं, उसको test लिखना, उसके test cases बनवाना, उस testing, तो हम सब कुछ कर रहे हैं, यानि कि अब हम May के time पर आ गए है कि हम quality को better कर रहे हैं before shipping it out, देखो मज़ा आ रहा है, तो ध्यान रखो कि ऐसे और वीडियो जाने वाले हैं, तो अगर तुम subscribe बटन नहीं दबाओगे, तो पता कैसे चलेगा कि और वीडियो जाएंगे, तो subscribe करते जाना, जून का महिना आता है, अब आपका क्या है ना, जो major coding का part था, वो March के last से, May के last तक coding, testing, setup वगेरा हो चुका है, तो आपका जो बड़ा chunk of work होता है, जो बड़ा chunk of shipping होता है, वो आपका हो चुका है, shipping मतलब देखो, shipping दो तरह की होती है, एक आप code लिखकर code को आपने code ship किया, दूसरा shipping होता है, जो आपका code package होकर client को मिलता है, उसमें अभी time है, तो अब आप क्या कर रहे हो, आपने quality insurance का काम शुरू कर दिया था, अब आप छोटे-छोटे जो testing होई, पदा चला क्या यह फटा है, यह गलत है, तो अभी आप user को ship नहीं कर रहे हो, या और उन से जो feedback आया, जो bug आया, आप उसको अब resolve करें हो, तो आपके ऊपर जो बहुत बहार था, April, May महीने में ship और feature testing का, वो अब कम हो गया है, और June में इसलिए महीने आता है, महीना आता है, क्या चीज़ का, तो conference का, तो conference में क्या होता है, आप जाते हो, आप देखते हो, इस साल, React में ये नया आया है, अच्छा, व्यू में ये नया आया है, अच्छा, React Native में ये नया है, अच्छा, JavaScript में ये नया है, और आप ये conferences में जाकर, आप networking भी करते हो, आप बताते हो कि हमने क्या बनाया है, बाकी लोग क्या कर रहे है, तो आपको समझ में आता है, क्या चल रहा है दुनिया में, दुनिया कहां से कहां पहुच रही है, क्या हो रहा है, और जून में और इसे टाइम पे conferences में नए-ने releases भी होते हैं, मतलब कोई react में कुछ नया release हुआ, कोई angloon में कुछ नया release हुआ, javascript में नया release हुआ, कोई library या कोई framework वक आप follow कर रहे हो, state management का, तो उसमें कुछ नया release हुआ, तो यह सब releases भी आपको आते हैं, जून के जुलाई के महिने के आसपास, तो जुलाई में आप क्या करते हो, अब जुलाई में अब थोड़ा कम है, starting के 6 मेंने बहुत काम होता है, तो अब आप क्या कर रहे हो, दो-तीन चीज़े होती है, इसमें बड़ा मज़ार होते है, तो आप conference आते हो, आप देखते हो, नया-नया release हुआ, तो आपको लगता है, अबे, मैं तो यह ट्राई किया, यार, मुझे भी ट्राई करना है, तो आप सो सच यह वाला ट्राई करेंगे, अच्छा यह भी ट्राई करेंगे, यह तो बड़ा cool technology है, भाई साब, इसको भी ट्राई करना है, यह भी ट्राई करेंगे, और दूसरी चीज़ क्या होती है, आपके उमर के लोग, आपके साथ के लोग, बहुत बढ़ियां-बढ़ियां talk दे रहे हैं, काफी अच्छा अपना personal branding कर रहे हैं, तो आपको लगता है, यार, मुझे भी करना है, अगले साल मैं भी इसी मंच पर खड़ा होकर talk दूँगा, या खड़ी होकर talk दूँगी, है ना, तो उसमें जो आई अगस्त के महिने में ये चलता है, क्योंकि वर्क वाइज आपको pressure थोड़ा कम हो चुका होता है, तो आप अपने personal development में, personal learning में, personal brand building पे थोड़ा काम करते हो, तो हम बात करते हो, आप अपना side hustle build करने का try करते हो, क्योंकि जब काम कम होता हो, आपको समय लगता है, क्या क करते हैं, एक startup का idea try करते हैं, थोड़ा freelance करते हैं, कुछ करते हैं, तो इस तरह से August वगेरा का महिना होता है, August September में, आप अपना side hustle, brand building, कुछ लोग YouTube channel खोल लेते हैं, और फिर दो महिने बाद छोड़ देते हैं, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है YouTube channel चलाना, आपको और हमें inner rings पे ship किया था, उसके bugs आ रहे थे, अब हमने उसको ring को बढ़ा किया, अगर 10,000 को ship करें तो हमने एक लाक या, दो लाक या, पांच लाक लोगो को ship किया है, तो जो हमने पांच लाक लोगो को ship किया तो दो चीज़े होंगी, एक तो फटे का जादा क्योंकि बहुत सारी pieces आ off करें, या फिर dark mode कैसे on करें, तो ये सारे जो छोटे-छोटे controls हैं, जो छोटी-छोटी pieces हैं, छोटे-छोटे user flows हैं, वो आपके पास आजाते हैं, तो फिर से आपका थोड़ा plate भर जाता है, या तो बगारा या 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 आ तो आप development रोज का रोज कर रहें, और September के महीने में थोड़ा आप अपने promotion वगेरा का भी ready करते हो, इसको package बोलते हैं, promotion package जिसमें आप बदाते हो, इस साल मैंने इतना कुछ ship किया है, मैंने इतना कुछ सीखा है, हो सबता है उस साल आपने conference में talk दिया हो, या company के अंदर आपने talk दिया हो, तो उन चीजों को बदाते हो कि हमने अच्छे से काम किया है, तो हमारा देख लेना थोड़ा, ठीक है, तो मैंने इसको बोलते है, ठीक है, हमारा तो यही काम है, तुम्हारा देखना हम देख लेंगे, तो यह हो गया September का महीना, अब October November की बात करते है, October November थोड़ा मज़दार मन्त होता है, क्या है कि आपको अब आती है हाइक, मतलब कितना पैसा बढ़ा, कितना नहीं बढ़ा, और मानो ना मानो यार, 20, 40, 50, 60 लाक भी जिनका पैकेज होता है, उनको भी 55% हाइक से इतना फरक पड़ता है, क्यों कि वही जिन्दगी हो जाती है, लगता है यार यहां आर गए तो क्या फाइदा, जि किसी को 10 मिला, और मुझे 8 मिला, किसी को 15 मिला, और मुझे 13 मिला, और लोग बाते करते हैं, बड़ी कमपनीज में, कि किसको कितना पैकेज मिला है, किसको कितना परसेंट मिला है, किसको कितना टॉक बोनस मिला है, किसको कितनी सेलरी बोनस मिला है, किसको कितना सब कुछ तो, और बड़ी companies में salary को बड़ा चीज बनाया जाता है, तो आपका एक salary में high होता है, एक आपको salary पे bonus मिलता है, performance bonus, एक आपको stock bonus मिलता है, एक आपको stock award मिलता है, तो पांच, छे, आठ चीज़े करते हैं, ताकि आपके पस बाते करने के लिए, गपी आने के लिए, दुख, feel करन करने के लिए, कि अरे यार मैं करोड कमा रहा हूं, लेकिन एक करोड बीस लाख नहीं कमा पार हूं, ऐसे दुख, feel करने के लिए, एलीट दुख, feel करने के लिए, आपके बाद भारी-बारी चीज़ें हो, तो इसमें बड़ा समय व्यतित होता है, क्यों? क्योंकि product भी बहार कमपनी को यह कमपनी तना दे रही है, तो मैं वहां इंटर्व्यू करने जा रहा हूं, जा रही हूं, यह सब होता, तो, November आते आते, November आते आते, December का 1st week आते, सब लोग अपने decide कर लेते हैं, कि आतो मैं टीम चेंज कर रहा हूं, मुझे इस मैजर के अंदर नहीं रहना, यह का मतलब ही है कि अपना दुख भारी, तो उसके बाद आप जॉब चेंज करते हो, टीम चेंज करते हो, या उसी टीम मैजर को बोलते हो, कि इस साल मेरा प्रमोशन नहीं हो, आप अगले साल पका करोगे ना, तो मैजर बोलता है, हाँ तुम बहुत चाह कर रहे हो, अगले साल में जा रहे हो, कौन सी नहीं टीम में जाएंगे, कौन सी कंपनी चेंज करेंगे, और के चेंज करेंगे, मैनेजर चेंज करेंगे, इस सब करके आप ने मन की शान्दी करेते हो, कि देखो, मैंने इस साल बहुत महनत की, अब आगे दिसंबर, और दिसंबर में कोई काम नहीं करता कोई कोई काम होता ही नहीं है दिसंबर में एक ही चीज़ होता है कि अगर कोई बड़ा बग आया है तो उसको रिजॉल्फ कर दो अराम से रहो बिल्कुल अराम से पाव पाफिल आगर रहो दिसंबर में मतलब लोग छुट्टिया लेते हैं यूएस हम सब यूएस वाली कंपनी के साथ जादा काम करते हैं इंवन आप अगर इंफोसे विप्रो मैं भी काम कर रहे हो तो वह भी कंपनी जा कोड में अब कोई नया चेंज नहीं जाएगा तो आप क्या करोगे आप बैटके जहाल बजाओगे तो आप भी अपना घुमने फिर ने निकल जाते हो चुट्टिया भी बची रहती हैं यह भी होता है कि साल में मानलो आपको 20-25 चुट्टिया मिली हैं तो आपके पास तो हो चुका ना तो इस तरह से वो December ऐसे ही अराम अराम से बिता उसमें कुछ लोग कहते हैं कि हम तो reflect कर रहे हैं हम अपना goal setting कर रहे हैं next year के लिए जूट बात है इतने पैसे कमाने के बाद आप इतने complacent हो चीजों को लेकर कि आप कुछ भी नहीं करते आप अराम से अपन की बिताऊंगा और इस तरह बीटता है एक front end developer का साल तो अगर आपको असली job में क्या होता इस तरह के वीडियो से और चाहिए तो आप शरूर से like कर देना comment में एक पहरा सा comment डाल जाना share कर देना और subscribe करना मत भूलना वरना नया वीडियो आएगा तो कैसे पता चलेगा